लो विप्विवर्स, विविवर्स, मैं हूँ कौसर सरमा, आपका स्वागत है कौसर सरमा के इस YouTube चैनल पर, विवर्स, आज की विडियो में हम आपको बताएंगे TIME, General Mail Merge के द्वारा। वैसे तो हमने Mail Merge के बारे में बहुत सारी वीडियो बना रखे हैं। जैसे कि Mail Merge के द्वारा हम ladders कैसे बनाते हैं। in Excel का data यूज़ 手ढ़ा हैं। un card के उपर हम labels चुपकाते हैं। उन लेबल्स पर उन लोगों के नाम, एड्रेस, फोन नमबर बगारा लिखे रहते हैं, जिनको हमें वो भेजने होते हैं. ये नाम और एड्रेस सभी कार्ड पर अलग अलग रहते हैं. तो ये अलग-अलग तरह के अलग-अलग साइज के लेबल्स हम कैसे बनाएं ये आज की वीडियो में हम देखेंगे विएर्स अगर आपने हमारे पुराने मेल बर्स से सम्बंदित वीडियो नहीं देखे हैं तो विएर्स लेबल बनाने के लिए हमने Microsoft Word को ओपन कर लिया है लेबल बनाने के लिए सबसे पहले हमें किलिक करना होगा मेलिंग टैप पर तो यहां पर हम किलिक करते हैं तो इसके अंदर किलिक करना होगा आपको यहां पर स्टार्ट मेल मर्ज लेवल आप दो तरीके से बना सकते हैं या तो आप यहां से बना सकते हैं जैसे यहां पर आप इस लेवल आप्शन को सेलेट करके बना सकते हैं या फिर स्टैप बाइ स्टैप मेल मर्ज ब्रिजाड यहां से भी बना सकते हैं स्टैप बाइ स्टैप करके तो हम इसी process से बनाना सीखेंगे label को तो हम इस पर click करते हैं तो side में ये window open हो गई है ये option आने लगे हैं तो इस मैंसे भी हम select करेंगे labels इसके लाबा इसके अंदर हम lattice बना सकते हैं जो हमने आपको बता दिया है एक इसके लिए पूरा वीडियो तैयार कर दिया है एन अब लब अब नीचे आके देखते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है step 1 of 6 यानि ये label बनाईने की प्रक्रिया है ये पूरी 6 step में complete होगी तो यहाँ पर हम पहली बार next पर click करते हैं यानि starting document जैसी next पर click करते हैं तो उपर options बदल गए यहाँ पर लिखा हुआ है select starting document यानि आप अपने document को select करिए how do you want to set up your mailing labels आप किस तरह के levels बनाना चाह रहे हैं तो यहाँ से आप label के option पर click करके label का size इत्यादी set कर सकते हैं तो यहाँ आप देख रहे हैं कि कई तरह के यहाँ लेबल के अलग-अलग तरह के size हैं बहुत तरह के इसके अंदर size हैं पहले से ही जिस size का label आप ब दौरा यह जो लिखा हुआ है new level यहाँ से आप अपना नया level बना सकते हैं लेकिन हम यहाँ पर select करेंगे इस वाले size को जिसका size है level का height है 5.08 cm और width है 8.89 cm तो इस size को select करने के बाद OK पर click किया तो यह देखें इस page पर 10 level के करीब आ गहे हैं हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं तो यहाँ पर हम level के borders लगा लेते हैं तो border लगाने के लिए जैसे इसको हमने select किया ंसा 방법 है कि तो बोर्डर लगाने के लिए हम जाएंगे हम पर यहां पर हम क्लिकद करेंगे औल ऑडर पर इसपार क्लिक करेंगे यहां हम गैस मलें अब क्लिकों सब्सक्राइब करेंगे मैं तियुक्त तो यहां पर कणक के लिंद्रेशिकर ह सिल जहें यहां स्वाइज बगर बॉर्डर के भी आप लेवल्स बना सकते हैं अब यहां पर हम प्रिसे नेक्स पर क्लिक करेंगे यानि सेलेक्ट रिसीपेंट के बाद आप उपर देखते हैं तो यह कह रहा है कि आपके पास पहले से ही उन लोगों की लिस्ट है जिनके लिए आपको यह इन लिएम होता है उसका एड्रेस होता है उसका सिटी होता है उसका लिएम होता है उसका पने कोड होता है Hello mist के दो Bowl अवाभि हुए हैं अगर नहीं है आपके पास तो आप इसके अंदर नई फाइल भी बना सकते हैं और वो रिकोर्ड पहले आप डाल सकते हैं तो इसके लिए आपको इस option पर क्लिक करना होगा टाइप एड्यू लिस्ट पर जैसी इस पर क्लिक करते हैं तो नीचे ये company name address तो यह फिल्ड अगर आपके कामके हैं तो तो इनको और लीजे नहीं कामके हैं तो आप इनकोंज भी कर सकते हैं हम मान के चल रहे हैं कि अभी हमारे कामका है पर हम चाहते हैं कि हम यह फिल्ड रखना ही नहीं काते हैं और इन सबी 分क्रम को अपने आपने जडिगे तो आपको हटाना है तो आपको क्रिक करना होगा यह पर यहां पर कश्टमाईस कॉलम पर जैसे क्लिग करते हैं तो यह देखिए वो फिल्ड यहां पर आने लगे यह डेखे यह टाइटल है टि हांपर सब्सक्राइब दरा स सकते हैं जो जो आपको हटाना उनको हटा सकते हैं जो रखना है उनको छोड़ सकते हैं लेकिन हम इन मैंसे एक भी फेल्ल को नहीं रखना चाहरा है हम अपने खुद के नई बनाना चाहरा है तो इन फिल्ट को हम यहां से हटा देंगे कैसे हटाएंगे यह सेलेट किया और यहां डिलीट पर क्लिक करके यह कर देंगे तो जिसको भी आपको हटाना है सिलेट करेंगे डिलीट पर क्लिक करेंगे यह करते जाएंगे तो इस तरह से डिलीट यहां से डिलीट हो जाएंगे इस तरह से यह सारे फिल्ड हम डिलीट करने के बाद यह देखें यह सारे फिल्ड डिलीट हो गया है इनकी जगह अब हम अपने फिल्ड लेके आना चाहते हैं तो यहां पर हम एड़ पर क्लिक करेंगे अब वह फिल्ड लेंगे जैसे हम चाहते हैं पहले एन एम आये तो हमने या tree name पर क्लिक की नेम लिख दिया और Okay पर क्लिक किया अब दूसरा बीलिडियलेना है तो फिर से हम यह एड पर क्लिक करेंगे और यहां पर यह जो विंडू अपर यह यह यहां पर हम धूसरा फील्ड ले ले लएएंगे और इस तरह से जो जो फिल्ड आपको चाहिए वो आप यहां पर लेते जाएंगे जैसे और ये पीन एड किया कि एक और ले लिए प्रिण कोड कि यहां लेके किया तो इस तुरे से यह हमारे पास चार फिल्ड यहां पर हो गये हैं अब लिद reversed तो यह देखें, पहले जो फील्ड आ रहे थे, वो तो हट गए, उटकी जगह, यह जो हमने फील्ड लिये है, वो आने लग गए है, अब इन फील्ड के अंदर रिकॉर्ड्स भर सकते हैं, वो रिकॉर्ड कैसे भरेंगे, आप कीबोर्ड से यहां पर रिकॉर्ड भरेंगे, ज पिन रिकॉर्ड डाल दिया, तो इस तरह से यह एक रिकॉर्ड तैयार हो गया, अब इसके अंदर हमें बहुत सारे रिकॉर्ड डालने हैं, तो आप उन रिकॉर्डों को यहां पर एके करके डाल सकते हैं, तो अगला रिकॉर्ड डालने के लिए हमें यहां पर क्लिक करना हो होगा New Entry वाले बटन पर जैसे क्लिक करते हैं तो यह देखिए एक और जगह बन गई दूसरे रिकॉर्ड डालने के लिए तो यहां पर हम और दूसरा रिकॉर्ड डालेंगे तो इस तरह से करीब हम इसमें 12-13 रिकॉर्ड इसके अंदर भर देंगे रिकॉर्ड भरने के बाद जैसी ओके करते हैं आपसे फाइल नेम पूछ रहा है अब यहां पर हम कोई भी फाइल नेम डाल दें जैसे हमने यहां फाइल का नाम डाल दिया एड्रेस उसके बाद यहां सेव आप्शन पर क्लिक करेंगे तो यह देखो यह बता रहा है कि आपने एड्रेस नाम की फाइल के अंदर इतने रिकॉर्ड भर दिये हैं प्रre packs करने पर अब वही पर अ गये जहां हमने लेवल का फॉर्मिड पनाए था अब इसके अंदर उन रिकॉर्ड्डों को हमें ले Ee के आना है तो रिकॉर्ड लेकर आने के लिए सब से पहले आप नेक्ष्ट पर क्लिक करेंगे अरें तो वो टेक्स्ट क्या आए वो टेक्स्ट आए एन एम ई नेम लिखा हुआ आए तो इस तरह से हमने एन एम ई लिख दिया अब यहां पर उस फील्ड को इंसर्ट कराएंगे जिसके अंदर हमने रिकॉर्ड भराता नेम बाला तो उसके लिए हमें किलिक करना होगा मोर आइटम जैसी हम यहां पर क्लिक करते हैं तो यह देखी यह विंडो ओपन हो गई इस वैसे हम हम यहां पर नेम वाले फ्याइंड को इंससर्ट कराएंगे क्लोज किया अब यहां पर दूसरे फ्याइव इनसर्ट कराना है तो उससे पहले हम यहां पर ट без a god बूसरा फील्ट था एड deputy uses करेंगे और इंसर्ट पर क्लिक करके क्लोज कर देंगे इसी तरह से तीसरा फील्ड था हमारा सुटी नेम यहां पर लिखा सिटी नेम यह लिखने के बाद अब सिटी वाले फिल्ड को ले लेंगे यहां पर तो पर बॉर आइटम पर गए यहां को select किया, insert किया और close कर दिया, एक और last field था हमारा pin code इस pin code को लिया, फिर से more item पर गए और यहां पर pin code वाले field को insert कर आया, close किया, तो ऐसे यह सारे के सारे field हमने इस label में ले लिये हैं, अब इसमें हम थोड़ी formatting कर लेते हैं, हम चाहते हैं, यह नाम थोड़ा सा बड़ा आए, तो इस नाम वाले field को select करने के बाद, आप home के अंदर जाएंगे, इसको आप bold कर लें, हम चाहते bold आए, यह underline भी आए, यह size में थोड़ा सा बड़ा भी आए, तो यहां से हमने इसको बड़ा कर लिया, और यह color में भी आए, तो यहां से इसको एक color दी दिया, ठीक है, अब इस तरह से यह formatting करने के बाद, यह formatting हम सभी labels पर चाहते हैं, इस page पर, तो हमें फिर से label वाले tab में जाके, यह जो option देख रहे हैं, आप update labels, इस पर जाके click करेंगे, तो पूरे page पर यह format implement हो गया है, सभी labels पर एक जैसा format आगया है label का, अब यहां पर हम फिर से next पर click करेंगे preview your labels, जैसे ही हम इस पर click करते हैं, तो आप देख रहे हैं, पहले यहां field जो हमने लिये थे, उनकी जगए, अब यह records डिस्पले होने लगे, जैसे हमने पहले number पर यहां पर यह वाला record लिया था, अनिज सर्मा का, दूसरे पर यह लिये थे, तो इस तरह से पूरे page पर यह records ह में देखाई देने लगे, तो सिर्फ अभी एक page का यह preview के रूप में यहां पर दिखा रहा है, हम सभी labels को एक साथ देखना चाह रहे हैं, जितने भी हमने record डाले थे, वो सब label के रूपे दिखाई दे, तो हमें click करना पड़ेगा, फिर से next पर complete the merge, यह हमने click किया, तो यहा इनके direct print out निकालना है, अगर print out निकालना है, तो printer में paper भर दीजे, और print दे दीजे, तो सभी labels के print out paper पर निकल के आ जाएंगे, लेकिन अगर आपको यह पहले screen पर देखना है, कि print out निकालने से पहले, यह screen पर कैसे दिखाई देएंगे, कितने page पर आएंगे, तो आप यहा यहाँ पर हमने click किया, तो यहाँ पर यह window open हो गई है, यह पहला option है, इसमें all, all का मतलब होता है, कि आपको सारे labels निकालने हैं, अगर निकालने हैं, तो all पर click करके ok कर देंगे, तो जितने भी आपने record डाले थे, वो सब यहाँ पर merge होके label के रूप में आ जाएंगे, अग screen पर दिखाई देने लगे, लेकिन अगर आपके पास बहुत सारे labels हैं, आपको मालूम है कि हमने 1200 records इसमें डाल रखे हैं, तो आप चाहते हैं कि सारे के सारे ना आते हुए, कहीं से कहीं तक के page के आएं, जैसे हमें बान के चलना हैं कि पहले page से लेकर पांच पेश तक के labels निकालना है, तो फ्रॉम में आप यहां पर 1 डालेंगे, और 2 में आप यहां 5 प्रेस करेंगे, और OK प्रेस कर देंगे, तो एक से लेके पांच पेश तक के labels यह निकाल देगा, लेकिन अभी हमारे पास इतने ज्यादा record नहीं थे, हमने 12-15 record ही डाले थे, तो यहां पर हम य levels एक page पर दिखाई दे रहा है, अब देखो, यहां से page change हो गया, अब यह दूसरे page पर भी यह levels हमें दिखाई दे रहा है, दूसरे page पर यह 2 levels पहुच गए है, क्योंकि हमने 12 record डाले थे, तो 10 levels इस page पर आ गए, उपर वाले page पर, नीचे वाले page पर 2 levels और दिखाई दे रहा है, बाकी के सारे levels खाली है, क्योंकि हमने record उतने ही डाले थे, इसलिए बाकी के levels खाली दिखा रहा है उस page पर, तो सारे levels देखने के बाद, अब आप इनके printouts निकाल सकते हैं, प्रिंट आउट निकालने के बाद, अगर घर में कोई function है, तो साधी के cards के उपर, जो levels चिपक सकते हैं, तो viewers, उम्मीद है, आपको ये लेवल की पूरी process आपको समझ में आई होगी, बहुत आसानी से इसको आपने समझा होगा, तो viewers, आज की वीडियो में इतना ही, उम्मीद करते हैं, ये वीडियो आपको बहुत अच्छा जरूर लगा होगा, इसी तरह के और भी आपको प्रेस कर लें, जिससे कि जब भी हम नए वीडियो बनाएंगे, तो उसका नोटिफिकरेशन सबसे पहले आपको मिल जाये करेगा, और हाँ, वीडियो से सम्मंदित कोई भी प्रश्न या सुझाब हो, तो हमें कमेंट जरूर करें, वीडियो देखने के लिए बहुत अब धन्यवाद जाहिन